गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम भाषा के बारे में जानेंगे। तन की बात मन की बात एक दूजे को जो समझाए, ऐसी वाणी ऐसी बोली ही तो भाषा कहलाए। बच्चों, भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा मन के भावों और विचारों को प्रकट किया जाता है और दूसरों के भावों और विचारों को जाना जाता है। सरल भाषा में अगर हम कहें तो इस प्रकार होगा, बोल सुनकर या लिख पढ़कर अपने मन की बात, विचार या भाव एक दूसरे को बताना भाषा कहलाता है। अब इस चित्र में देखिए, एक बालक अपनी बात अपनी माँ को बोलकर बता रहा है। माँ देखिए, मैं चित्रकला में प्रथम आया हूँ और उसकी माँ उसकी बात को सुनकर उत्तर दे रही है। वाह, शाबाश, यह तो बहुत अच्छी बात है। इस बारे में अपनी नानी को पत्र जरूर लिखना, वो बहुत खुश होंगी। अब बच्चा लिखकर अपने मन की बात अपनी नानी को बता रहा है और जब उसकी नानी के पास पत्र पहुंचा तो उसकी नानी पत्र पढ़कर उसके मन की बात जान रही हैं। तो बच्चों, भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। मौखिक भाषा में अपनी बात बोलकर या दूसरों की बात सुनकर सुनना ही मौखिक भाषा कहलाती है। और अपनी बात दूसरों की बात पढ़कर या अपनी बात को लिखकर बताना लिखित भाषा कहलाती है। बच्चों, पशु पक्षियों की भाषा का कोई नाम नहीं होता। हम इनकी आवाज़ों को नहीं समझ पाते, तो इसलिए हम इन्हें भाषा के रूप में भी मान्यता नहीं देते। ये पशु पक्षियों की बोली होती है।
तो आज हमने जाना कि अपने मन की बात, विचार या भावों को दूसरों को समझाना भाषा है। भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। हम बच्चों, हम संकेतों से भी एक दूसरे की मन की बात समझते हैं और समझाते हैं। धन्यवाद। घर पे रहिए और सुरक्षित रहिए।